नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। आज है पच्चीस दिसंबर, पच्चीस मार्च और रात के दस बज के ग्यारह मिनट हो रहे हैं। मार्केट ऑफ है, बट आज एक चीज़ देखने को मिली है हमारे को, कॉनकॉर के अंदर एक तेजी देखने को मिली। तेजी की वजह भी थोड़ी देर में बताऊंगा। तो ये मैं पहले कंपनी की वेबसाइट पे हूँ, तो पहले ओवरव्यू करेंगे हम, फिर उसके बाद आगे कैसे रहने वाला trading सेशन, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। मगर उससे पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए, कॉनकॉर के बारे में ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत तो है नहीं आपको। कंपनी किस सेगमेंट के अंदर है, container corporation of India limited. तो बेसिकली गवर्नमेंट अंडरटेकिंग कंपनी है, तो container corporation of India limited. तो बेसिकली नाम से ही समझ आ रहा है इनका काम कंटेनर कॉर्पोरेशन का काम है। तो अब देखिए, इसके अंदर पहले हम इसका मार्केट कैप समझेंगे, फिर इसकी न्यूज़, फिर आज का trading सेशन क्या रहा और चार्ट पे क्या मूवमेंट दिख रहा है, कितनी और तेज़ी देखने को मिलेगी वो समझते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं इसका मार्केट कैप समझते हैं। ठीक है, इसका जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया था, जब भी हमने इसका ओवरव्यू किया था तो वहाँ से तेज़ी बताई थी, तो तेज़ी हुई थी जब भी हमारे टारगेट हिट हुए थे। अगेन इसके अंदर एक बॉटम बना, एक, एक राउंडिंग पैटर्न जो बन रहा है उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। प्लीज़ वीडियो पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो container corporation of India limited, NSE BSE दोनों पर रजिस्टर्ड कंपनी। आज की डेट में इसका मार्केट कैप है बयालीस हज़ार अस्सी करोड़ रुपए का। stock पी चल रहा है इसका इक्यावन पॉइंट वन का। stock आर ओ सी इसका चल रहा है सात पॉइंट पचहत्तर परसेंट का। बुक वैल्यू इसका एक सौ छिहत्तर रुपये का। डिविडेंड कंपनी अभी तक दिया है जीरो पॉइंट एट्टी सेवन परसेंट का। फेस वैल्यू इसका पाँच रुपये का। रिटर्न ऑफ इक्विटी इसका है फोर पॉइंट नाइन्टी नाइन परसेंट का। देखिए, कंपनी ऑलमोस्ट कर्जा फ्री है। कंपनी ने अपना डिविडेंड मेंटेन रखा है fifty two point thirty five percent के हिसाब से, और इसका कंपनी क्वार्टर क्वार्टर वाइज अच्छी ग्रोथ दिखा रही है। यानी कि जो इसका वर्किंग है, यानी कि देखिए कंटेनर जो सेगमेंट होता है, यानी कि जो कंटेनर का काम होता है वो कभी रुकेगा तो है नहीं। देखिए, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम कभी रुकता तो है नहीं, तो उसके, उसके लिए आपको कहीं भी लेन देन के लिए आ, बड़े लार्ज स्केल में कंटेनर का यूज़ ही होता है। ठीक है ना। अल्टीमेटली हमारे को आउट ऑफ india भेजना है, india से कुछ भी सम, india के बाहर से india के अंदर मंगाना है, या आपको एक स्टेट से अदर स्टेट पहुंचाना, तो उसमें भी कंटेनर का यूज़ होता है। कॉनकॉर एक बहुत, यानी कि सारा मेनली काम कॉनकॉर के अंदर होता है, तो डे बाई डे इसकी ग्रोथ देखने को मिली है। तो आज इसके अंदर दस परसेंट की तेजी देखने को मिली, इसकी वजह भी बता करेंगे आप। तो देखिए, आज इसके अंदर एक न्यूज़ निकल के आई है। तो देखिए, शेयर बाजार खबरों का बाजार होता है, ये तो आपको क्लियर आउट हो चुका होगा। बाजार के अंदर एक छोटी सी पॉजिटिव न्यूज़ आती है तो शेयर भाग जाता है, छोटी सी नेगेटिव न्यूज़ आती है तो शेयर गिर जाता है। तो आज एक न्यूज़ आई है कि इन्हों की ना मीटिंग, एक मीटिंग हुई है। देखिए, एम एस लवीना Quartz research analyte analyst and mister Harsh Shah research associate, ठीक है ना, जेफरीज india. इन्हों के साथ कंपनी का इंस्टीट्यूट जो investor है इन्हों के साथ एनालाइज के अंदर और जो इनके वीसी मीटिंग थी, जो जो investor था फाइनेंशियल ऑफ कॉनकॉर investor जो इन्हों के पी के अग्रवाल और श्री हर्ष चंद्रा, ठीक है ना, इन्हों के साथ जो मीटिंग हुई है वीडियो कॉलिंग के माध्यम से, तो उसके बिहाफ पे investment यानी कि देखिए कंपनी जो investor आ रहा है, यानी कि कोई इंस्टीट्यूट investor इसमें इन्वेस्ट करने जा रहा है, तो उसकी मीटिंग चल रही है, तो इन्होंने अपडेशन दी जिस वजह से शेयर के अंदर तेजी देखने को मिली है। यानी कि देखिए इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूशन और investor जब आते हैं तो उनकी कोई वजह होती है, ठीक है ना, तो उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा मीटिंग हुई है, तो वो आज के दिन ही हुई है, आप देख सकते हैं आज के दिन में 25 मार्च 2022 आज के दिन ही हुई है। तो ये अपडेशन देखने को मिली है हमारे को, जिस वजह से इसमें तेजी देखने को मिली आज के दिन आपको शेयर के अंदर। तो देखेंगे आज के दिन trading सेशन कैसा रहा, तो ये देखेंगे आज के दिन ये मोटा मोटा दस पॉइंट साढ़े दस परसेंट तेजी के साथ ये बंद हुआ आज की डेट पे। आज ये ओपन होता है छः सौ तेईस रुपये पे, हाई मारा इसने सात सात सौ पाँच रुपये का, लो मारा इसने छः सौ तेईस रुपये का, फिफ्टी टू I S का सात सौ चौवन रुपये चालीस पैसे, फिफ्टी टू I का पाँच सौ बयालीस रुपये का। पाँच दिन के अंदर तो इसने हमारे को अभी तक इसने हमारे को कितना रिटर्न दिया पाँच दिन के अंदर, देख सकते हैं आप, पाँच दिन के अंदर इसने हमारे को दस रुपये पचासी परसेंट का रिटर्न दिया है। वन मंथ के अंदर इसने अभी तक हमारा चौदह पॉइंट साठ परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। सिक्स मंथ के अंदर इसने माइनस में टू पॉइंट चौबीस परसेंट रिटर्न दिया है। ईयर टू डेट के अंदर इसने अभी तक दस पॉइंट एट्टी परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। तो आप देखो ये तेजी के दमखम देखने को मिल रहा है, यानी कि आप देखेंगे day by day quarter quarter by भी रिजल्ट अच्छे आ रहे हैं। और पाँच दिन के अंदर जो आज इसने तेजी दिखाई है, यानी कि इसमें investor की जो न्यूज़ आई है उस यहाँ पे इसमें तेजी देखने को मिली है। तो अब चार्ट पे चलते हैं, चार्ट पे क्या मूवमेंट देखने को मिल रहा है वो समझते हैं। तो ये मैंने इसका डेली चार्ट ओपन करा। डेली चार्ट पे एक एक पैटर्न देखने को मिल रहा है हमारे को, इसको बोलते हैं डबल बॉटम पैटर्न, इसको बोलते हैं डबल बॉटम पैटर्न। तो डबल बॉटम पैटर्न से ये वापस फिर फिर आ रहा है। तो ये देखिए आज के दिन पे एक हर्डल बना हुआ था यहाँ पे, ये देख सकते हैं आप सात सौ रुपये के आसपास एक हर्डल बना हुआ था। तो आज उसको हर्डल को ब्रेक तो करो, मैं वहाँ पर सस्टेन नहीं कर पाया शेयर, बट गिरावट हुई वहाँ से, बट ये क्लोज हो गया आज के दिन पे सात सौ के नीचे ही क्लोज हुआ। तो इसका मतलब तेजी के दमखम और देखने को मिलेंगे, क्योंकि एक पूरा राउंडिंग पैटर्न यहाँ बना है, डबल टॉप बॉटम बना है, ये देख सकते हैं आप, इस बॉटम को इस बॉटम डबल टॉप बॉटम बन चुके हैं। तो ये तेजी को दमखम दिखा रहे हैं चार्ट पे। तो यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है हमारे को, ये राउंडिंग पैटर्न जो बन रहा है, एक तो डबल टॉप बॉटम बना है चार्ट के अंदर, एक पूरा राउंडिंग पैटर्न फिर से बन रहा है और अच्छी खासी वॉल्यूम के साथ आप वॉल्यूम बार देखेंगे आज का तो काफ़ी अच्छा वॉल्यूम बार देखने को मिला है और काफ़ी बुलिश कैंडल देखने को मिली आज के दिन में। और आर एस I भी हमें एम एस सी डी हमारा आप देख सकते हैं पूरा अप ट्रेंडिंग तक जा रहा है और आर एस I हमारा आज की डेट में हमारा आर एस I हो चुका है सेवेंटी थ्री का अबव जा चुका है। आरएसआई भी में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली हमारे को, तो ओवर सो ओवर बहुत जोन में जा चुका है। अब यहाँ पे कल के दिन इसमें देखिए आपको investment अभी नहीं करना है इसके अंदर, अगर आपके पास है तो होल्ड रखिए, ये जल्दी अपना 52 हाई तोड़ेगा, क्योंकि जिस तरह से जिस तरह से चार्ट पे पैटर्न देखने को मिल रहा है ये तेजी को दमखम दिखाता है। और यहाँ पे क्रॉस मूविंग हुई है, हंड्रेड डेज के एवरेज मूव के ऊपर जा चुका है शेयर, तो इस वजह से इसमें और तेजी देखने को मिली है। तो एक तो क्रॉस मूविंग हंड्रेड डेज के एवरेज मूविंग के ऊपर जा चुका है शेयर, वो मिला देखने को हमारे को, एक अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ इसमें बाइंग हुई है और डबल टॉप चार्ट पैटर्न बना है, तो इस वजह से उसमें और तेजी देखने को मिलेगी। तो अभी फ्रेश बाइंग बिल्कुल मत होइए, क्योंकि अभी आपको investment करिए, अगर आपके पास है तो होल्ड रखिए, जल्दी अपना फिफ्टी टू हाई तोड़ेगा, यानी कि सात सौ चौवन रुपये के ऊपर जल्दी इसमें देखने को मिलेंगे अब लेवल, क्योंकि इसमें जो ब्रेकआउट देखने को मिला है हंड्रेड डेज के एवरेज मूव के ऊपर, वो अच्छी खासी तेजी को दमखम और दिखाएगा। तो जल्दी इसमें 150 डेज के ऊपर भी जाएगा तो और तेजी देखने को मिलेगी। अगर आप इसमें फिर भी इन्वेस्ट करना चाहते हो तो मैं आपको स्टॉप लॉस बताऊंगा, आपको छः सौ चौंतीस रुपये के स्टॉप लॉस से बाय कर सकते हैं, क्योंकि कल के दिन इसमें करेक्शन होती है तो कोई घबराने की बात नहीं है, बट ये जल्दी अपना 52 हाई तोड़ेगा। छः सौ चौंतीस रुपये के स्टॉप लॉस से बाय करेंगे तो जल्दी इसमें आपको साढ़े सात सौ के लेवल भी देखने को मिलेंगे। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.